आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।
कावूण नमोकारं अरहन्ताणं ते वसिद्धाणं आयर्यौवज्जायाणं लोयं मिय सब साहूणं। बोले देवादिदेव श्री चंद्र प्रभु भगवान की जय। बोले श्री पार्श्वनाथ भगवान की जय। बोले आचार्य चार्य चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज की जय। बोले आचार्य रत्न एक सौ आठ श्री अजित सागर जी महाराज की जय। गुरुवर आचार्य कल्प एक सौ आठ श्री सन्मति सागर जी महाराज की जय। बोले सोलह कारण पर्व की जय। आज सोलह कारण पर्व का दूसरा दिन है। कल दर्शन विशुद्धि भावना का वर्णन हुआ था। आज दूसरी भावना विनय संपन्नता। संसार में व्यक्ति की पहचान उसके गुणों से होती है, उनके शब्दों से होती है, स्वयं विनय करने से होती है। यह विनय गुण मानव के अंदर अनादिकाल से और अनंत काल तक रहना चाहिए। विनय से ही मानव उच्च पद को प्राप्त करता है। परंतु विनय किसके करें, पहले हमें यह सोचना होगा। किसके करें? देव, शास्त्र और गुरु। इन तीन की विनय करने से मानव संसार के सुखों को भोग सकता है। परंतु देव हमें जानना होगा कि देव कौन होते हैं, कौन से देव की हम विनय करें। तो देव हमारे कैसे होते हैं? अठारह दोषों से रहित होते हैं और छियालीस गुणों से सहित होते हैं, और तीन गुण उनके मुख्य होते हैं देव के: धर्मोपदेश, वीतरागता और सर्वज्ञता। ये तीन गुण जिनमें पाए जाते हैं उन्हें देव कहते हैं। और शास्त्र किसे कहते हैं? जो भगवान की वाणी हो, जिसे हम आगम कहते हो, भगवान की वाणी हो, गणधर के द्वारा गूंथा हुआ हो और आचार्य और मुनियों के द्वारा जो कहा गया हो, वह हमारा आगम है, उसकी विनय करो।
अथवा गुरु की विनय करो। गुरु कैसे होते हैं? परिग्रह से रहित, आरंभ से रहित और ज्ञान ध्यान में जो लीन होते हैं, ऐसे गुरुओं की विनय करो। विनय ही मानव के जीवन में ऐसी फूलों की सुगंधि के समान मानव के अंदर समता के भावों को भर देता है। विनय से क्या होता है? फूलों की सुगंध के समान चारों तरफ उसका यश फैल जाता है। अपना जीवन दूसरों के लिए गुणग्राही कहा है, क्योंकि गुणों को ग्रहण करो। प्रत्येक मानव में कई गुण होते हैं, क्योंकि कवियों ने कहा है, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न देखा कोई, जो दिल खोजो आपने मुझसे बुरा न कोई। सबसे पहले अपने आप को खोजो कि मैं कैसा हूँ। दुनिया को देखने जाता हूँ, लेकिन मैं कैसा हूँ, जब तक अपनी बुराई अपने को मालूम नहीं होगी तो दूसरे के गुणों को आप ग्रहण कर नहीं सही सकते। इसलिए दूसरों को गुणों को ग्रहण करने के लिए हमें विनय चाहिए, और विनय से हम सब कुछ उसके पास उसके पास से हम प्राप्त कर सकते हैं। जब तक हमारे में विनय गुण नहीं है तो आप सामने वाले से कुछ भी ले सकते नहीं हो। विनय से जीवन का उत्थान होता है, विनय से ही मानव उच्चता को प्राप्त होता है। जितना विनय हमारे अंदर होगा उतना विनय हमें अवश्य करना चाहिए, क्योंकि विनय से क्या होता है? धर्म की साधना होती है, पुण्य को प्राप्त कर सकते हैं और पंच परावर्तन को नष्ट कर सकते हैं। पांच प्रकार का जो संसार है ये विनय गुण से प्राप्त होता है। विनय से तीर्थंकर जैसे पद को प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए ऐसे विनय को हम धारण करें, क्योंकि विनय ही मनुष्य का धर्म है, गुण है। इसीलिए आज का जो हमारा विनय गुण का दर्शन विशुद्धि के बाद विनय गुण आता है, विनय संपन्नता होनी चाहिए। विनय के गुणों से हमारा जीवन भरा हुआ होना चाहिए। हमारे आचार्य कहते हैं, अगर छोटा बालक भी हमें शिक्षा देता है और हमें अगर वो अच्छी है तो हम उस छोटे बालक की भी शिक्षा को ग्रहण करें।
गुण प्रत्येक मानव में है और दुर्गुण भी प्रत्येक मानव में भरा पड़ा है। परंतु अब हमें उसमें से क्या ग्रहण करना है, क्या नहीं करना है, आप सोचिए। पूर्व भव के अंदर अंजना का जीव भगवान का अभिनय किया, एक क्षण के लिए मूर्ति को वेदी से बाहर किया। एक आरिका आहार करने जा रही थी और उसको देखा, आरिका ने उसे समझाया कि ऐसे अभिनय से कितना बड़ा पाप तुम्हारे जीवन में चढ़ जाएगा, ये तुम्हें रोते रोते भी दूर नहीं हो पाएगा। ऐसे एक क्षण के लिए मूर्ति का अभिनय किया और आरिका के समझाने से पुनः मूर्ति को वहां जहां के तहां विराजमान करी। लेकिन एक क्षण का पाप उस भव में कुछ नहीं हुआ। लेकिन जब अंजना के जन्म होने पर उस भव के अंदर उस पाप का उदय आया। आज हम लोग मानव सोचते हैं इस भव में हमने कुछ नहीं किया, सब अच्छा अच्छा किया, लेकिन पर भव में तुमने क्या किया है इसका लेखा जोखा इस भव में नहीं होता है। जब पाप का उदय आता है, फल भोगना पड़ता है, तब सोचते हैं कि हमने क्या किया, पूर्व भव में कोई ऐसा बड़ा पाप किया होगा। तो सोचिए आप, जबकि अंजना का कोई दोष नहीं था, फिर भी पौंजन्य ने दासी के कहने से क्रोध कषाय को प्राप्त हुए और शादी करके अंजना को 22 वर्ष के लिए छोड़ दिया। किससे हुआ ये? देव शास्त्र गुरु की अभिनय से। कितना बड़ा पाप होता है, एक क्षण का पाप कितना बड़ा चला, 22 वर्ष तक चला। इसी प्रकार ये दुर्गुण हमारे अंदर कहाँ से कहाँ आकर के बैठ जाते हैं, हम स्वयं अपने आप को भी नहीं पहचान पाते हैं। इसलिए इंद्रियों के विषय, ये पंचेंद्रिय के कारण, अभिनय का कारण, ये परोक्ष भी होता है और प्रत्यक्ष भी होता है। हम परोक्ष करते हैं अभिनय किसी साधु की, हम यहाँ बैठ के निंदा करते हैं, उससे क्या होता है, ये परोक्ष पाप है। वो सामने जो करते हैं वो प्रत्यक्ष पाप होता है। अंजना ने प्रत्यक्ष पाप किया तो उसका फल 22 साल भोगना पड़ा। वो परोक्ष पाप करते हो उसका फल भी आपको इस भाव में नहीं तो पर भाव में भोगना ही पड़ेगा। आप उसको दूर नहीं कर सकते हो। इसीलिए प्रत्येक मानव को हमेशा ये सोचना होगा कि मेरे द्वारा किसी का अभिनय, किसी की निंदा, किसी की गर्हा मुझे नहीं करनी चाहिए।
सोचते रहो। हम पढ़ते ज़रूर हैं, सोलह कारण भावनाएँ पढ़ते हैं। हर साल साल में तीन बार आती है। मान लो तीन बार नहीं पढ़ते हो तो कम से कम भादवा में एक बार तो पढ़ते हो, लेकिन पढ़ने से क्या होता है? पढ़ पढ़ के हमने बहुत सारे सफ़ेद पे काले अक्षर पढ़ पढ़ के बहुत सारे छोड़ दिए, लेकिन पंडित नहीं बने तो क्या हुआ? नकटी का श्रृंगार है। अगर हमारे अंदर उन काले अक्षरों का अर्थ अंदर नहीं उतरा तो ये सब क्या चीज़ है? नकटी के श्रृंगार के समान होता है। धर्म नहीं हो पाता। उसको करने के लिए प्रत्येक मानव को सरलता के भावों को हमारे अंदर लाना होगा और सरलता ही मानव के शुभ का कारण होता है, सुख का कारण होता है और ऐसे संस्कार हमारे जीवन में एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव को, वात्सल्य भाव को जागृत करता है। अतः संसार के अंदर अनंत काल से हम चले आ रहे हैं। ऐसा नम्रता भाव हमारे अंदर आने चाहिए। कृष्ण जी कहीं जा रहे थे बलदेव जी के साथ में, रास्ते के अंदर एक कुत्ता मरा पड़ा था। कृष्ण जी उसके पास बैठ गए। उनके दांतों की पंक्तियों को देखकर कितने आनंदित हो रहे थे, जबकि उस कुत्ते की सड़ान दुर्गंध कोसों तक जा रही थी। बलदेव जी ने कहा, कृष्ण कहाँ बैठे हो? चलो यहाँ मेरा तो नाक फटा जा रहा है, मैं यहाँ खड़ा नहीं रह सकता। तो कृष्ण जी ने क्या कहा, भैया यहाँ आकर देखो, इस कुत्ते के दांत कितने सुंदर हैं। तो कहते ऐसे गुणों को ग्रहण करो। सब शरीर के अंदर सारे दुर्गुण होते हुए भी मानव के अंदर कोई न कोई गुण ऐसा प्राप्त होता है, उस गुणों को ग्रहण करने के लिए हमें उसके दुर्गुणों को दूर करना होगा। संसार का प्राणी अनंत काल तक अनंत जीव इस संसार में आपसे मिले, बहुत सारे आपके परिवार परिकर बने, लेकिन उससे क्या हुआ? कभी हमने उनसे प्रेम नहीं किया, उनसे वात्सल्य नहीं रखा, उनके विनय गुण नहीं किया, तो क्या होगा? आज हम अपने माता पिता का विनय नहीं करेंगे तो परभव में वही आपको दुखी देंगे, वही आपको दुखी करेंगे। इसीलिए इस संसार में हमने जन्म लिया है, चाहे वो हमारे छोटा हो, बड़ा हो, बराबर का हो, कोई भी हो, उनका विनय करिए और उसी से हम अपने की सरलता, अपने गुणों को प्रकट करें, उसी से हमारा आत्मकल्याण होगा। ऐसे विनय गुण को धारण करके अपने जीवन का हम उत्थान करें। बोले चंदा प्रभु भगवान की।
आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Subscribe कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।